दोस्तों नमस्कार। एक करोड़ केंद्रीय कर्मचारियों Pension धारकों के महँगाई भत्ता रोक के खिलाफ हाईकोर्ट का एक महत्वपूर्ण जजमेंट निकल के आया है, जिससे हमारे 60 लाख Pension धारकों, 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों के बीच एक आशा की किरण निकल के आई है। जी हाँ दोस्तों, हाई कोर्ट का जो महत्वपूर्ण जजमेंट है उसमें साफ-साफ यहाँ पर कहा गया है कि गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट कर्मचारियों Pension धारकों का हक यानी कि उनका DA DR नहीं छीन सकती है। तो दोस्तों वीडियो के माध्यम से दिखाएँगे क्या कहता है हाई कोर्ट का लेटेस्ट जजमेंट। वीडियो के माध्यम पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। Central government employees pensioner family pensioner से जुड़ी लेटेस्ट खबर सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि हर एक लेटेस्ट अपडेट आप तक तुरंत आ सके। चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ना गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे वीडियो। तो दोस्तों हाई कोर्ट का जो जजमेंट है उसका यहाँ पर भारत पेंशनर समाज ने मुद्दा उठाया है। जी हाँ दोस्तों, भारत पेंशनर समाज जो कि पेंशनर कल्याण के लिए हमेशा अग्रसर रहता है, उन्होंने 29 अप्रैल 2020 को M O S P M O India, cabinet secretary, government of India, secretary ministry of finance, department of expenditure, pension and PG and pension विभाग के सेक्रेटरी सभी को यहाँ पर इसकी प्रतिलिपि भेजकर अपना प्रोटेस्ट जताया है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय कर्मचारियों Pension भोगियों की महँगाई भत्ता फ्रीज के अगेंस्ट हम अपनी आवाज़ को बुलंद करते हैं। उन्होंने ये ऑफिस जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है वो भी दिखाया है। हाई कोर्ट के जजमेंट जो है वो कोलकाता हाई कोर्ट के द्वारा दिया गया था 31/8/2018 को, जिसमें ऑनरेबल कोर्ट ने यहाँ पर कहा कि DA जो हमारा पेंशनर है, कर्मचारी है, उनका हक है, उसको यहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट विड्रॉ नहीं कर सकती या फिर उस पर रोक नहीं लगा सकती, और कोई भी सैलरी कट का पार्ट है गवर्नमेंट अपनी मर्जी से यहाँ पर नहीं काट सकती है। तो भारत पेंशनर समाज ने यहाँ पर एनजेसीएम जो कि central government employees and pensioner का सबसे बड़ी यूनियन है, उनके साथ मिलकर उनको सपोर्ट करते हुए केंद्रीय कर्मचारियों Pension धारकों के DA DR पर लगी रोक के खिलाफ आवाज़ उठाई है। इन्होंने यहाँ पर कहा है कि केंद्र सरकार को हमारे कर्मचारियों Pension धारकों के महँगाई भत्ते को वापस करना ही होगा। इनका कहना है कि इस क्राइसिस के दौरान, मतलब इस पीरियड के दौरान हमारे कर्मचारी वो लगातार यहाँ पर समस्याओं से जूझ रहे हैं। उन्होंने यहाँ पर फुल सपोर्ट किया है, आ, उन, इस, जिस, लेकिन गवर्नमेंट उनकी तरफ ध्यान नहीं दे रही है। बिना यहाँ पर एनजेसीएम की साथ सलाह मशवरा किए गवर्नमेंट ने एकदम से यहाँ पर रोक लगा दी DA DR को लेकर, जिससे 48 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और 65 लाख Pension भोगी काफ़ी नाराज हुए हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट और जो स्टेट गवर्नमेंट है वो यहाँ पर फ्रंट लाइन रोल अदा कर रही हैं और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज भी अपने अपने कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते रिस्क उठा रहे हैं और अपनी अपनी ड्यूटी यहाँ पर फुलफिल कर रहे हैं। Railway employees, defence civilian employees, postal employees, जो भी अदर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उन्होंने अपनी पीएम केयर फंड में एक दिन का वेज भी डोनेट कर दिया है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के एम्प्लॉयज़ ने यहाँ पर दो दिन की वेज अपनी दी है, लेकिन लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ने बिना उनकी यहाँ पर इच्छा जाने उनके DA DR को रोक लगा दी है। इन्होंने कहा है कि DA DR रोक के बाद सीधा सीधा इम्पैक्ट यहाँ पर केंद्रीय कर्मचारियों के एचआरए पर पड़ेगा। सातवां वेतन आयोग की रिकमेंडेशन कहती है कि एचआरए जो है वो इम्प्रूव किया जाएगा 24% टू 27% एक्स सिटीज़ के लिए, और वाई सिटीज़ की बात करें तो ये 16% से 18% और इसके साथ साथ यहाँ पर जेड सिटीज़ के लिए 8% से 9% यहाँ पर इम्प्रूव किया जाएगा। लेकिन जिस मैनर में यहाँ पर प्राइस बढ़ रहे हैं, महँगाई भत्ता कम से कम यहाँ पर 25% 1 जुलाई 2020 के बाद क्रॉस होना था, लेकिन गवर्नमेंट ने अब इसको फ्रीज कर दिया है, जिसका सीधा सीधा इम्पैक्ट एचआरए हाइक पे भी पड़ेगा। इसलिए भारत पेंशनर समाज सीनियर सिटीजन की हालत को देखते हुए यहाँ पर आवाज़ उठाता है कि उनको उनका महँगाई भत्ता वापस दिया जाए। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर भोगी जो जिनकी ये फाइनेंशियल हार्डशिप उनके ऊपर जो ये थोपा गया है फैसला, वो इससे बिल्कुल नाखुश हैं। उन्होंने रिक्वेस्ट की है आप ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को हमारा मैसेज पहुंचाए और हमारा जो महँगाई भत्ते पर रोक लगाई है उसको विड्रॉ किया जाए, अपने ऑर्डर को गवर्नमेंट वापस ले ले। वैसे ही इस महामारी में हर किसी को फाइनेंशियल हेल्प की ज़रूरत है और ऐसे में गवर्नमेंट उनके महँगाई भत्ते पर रोक नहीं लगा सकती है। शिव गोपाल मिश्रा जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने यहाँ पर इस लेटर को भेजा है। We hope हमारे Pension धारकों, हमारे कर्मचारियों की मांग जल्द ही भारत सरकार सुनेगी। इसके बारे में आपका क्या कहना है, वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। भारत पेंशनर समाज के इस एक अब अद्भुत प्रयास के लिए आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में thanks जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।